इस विडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Voxidap 25 Tablet एक प्रकार का antidepressant है जो selective serotonin reopatek inhibitor यानि की SSRI दवाओं के समूह से संबंधित होता है। यह अवसाद का इलाज करने के लिए निर्धारित है, जहां यह आपको बहतर महसूस कराने में मदद करता है। इस दवा का उपयोग जुनूनी बाधिकारी विकार वाले लोगों के इलाज के लिए भी किया जाता है। Voxidap 25 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। अपने डॉक्टर से बात किये बिना खुराक में बदलाव न करें या इसे लेना बन न करें, भले ही आप ठीक महसूस करें। ऐसा करने से आपकी स्थिती और खराब हो सकती है या आप वापसी के अप्रिय लक्षणों यानि की चिंता, बेचैनी, धरकन, चक्कर आना, नींद में गरबड़ी, आधी से पीडित हो सकते हैं। अधिक से अधिक लाब पाने के लिए इस दवा को नियमित रूप से प्रति दिन एक ही समय पर लें। आपको बहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। यदि आपको चार सप्ताह के बाद भी कोई सुधार नहीं दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको मिर्गी यानि की जबती विकार या दौरे, मधुमय, यकृतिया, गुर्दे की बीमारी, हिर्दे की समस्याएं या ग्लुकोमा है। ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकते हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं। विशेश रूप से अन्य एंटीडिपेंटेंस और दवाएं जिन्हें MAO इन्हीबिटर कहा जाता है। कृपया अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए आप ले रही हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।